हेलो फ्रेंट्स वेलकब टू एकॉंस एप ग्यान चैनल मैं कुलदीब जा आज का मेरा टॉपिक है माटेरियल डिपुमेंट लिस्ट तो आज के वीडियो में आप सिखेंगे जो हम एसेपी में जो है तो आज के वीडियो में आप ये सारे चीज़ सिखेंगे तो आज बठने से पहले कौन से आप ग्यान चैनल को सब्सक्राइब करने जड़ी आज का वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर जारूर करें और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना बूले तो सबसे पाले जो है ना हमें माटेरियल डियकुमेंट लिस्ट देखने के लिए जो टांग्यान कोड यह डालने के बाद आप सबको सबसे पाले ऊंदानी की ज़ो आपको कां सा मटेरियल जो है वह देखना है अब इसमें कम्पनी में बहुत सारा material होता है और जब material company में इन होता है तो कितना material हमारे stock में इन हुआ और वो material कैसे कैसे करके out हुआ है तो वो list जो है हम MB51 के तुरू देखते है तो उसी चीज़ को हम आपको दिखा रहे हैं की कैसे हम देखते हैं तो सबसे पहले material code में आपका जो material code होगा वो डालना है material code डालने के बाद आपका जो plant code है वो plant code यहां पे लिखना है और फिर आपके पास अगर आपको customer वाइज देखना है या आपको vendor code वाइज देखना है तो यह सब option है यह code देके भी आप देख सकते हैं इसके साफ अगर अ हैं अब देखिए हम यह करते हैं यह हमारा material पुरा display हो गया है डिटेल उसका अब इसमें storage location उसका क्या है material का document number क्या है उसके बाद उसका reference क्या है document date क्या है posting date क्या है फिर उसका जो है सो उसका material description क्या है pure description क्या है उसका cost purchase cost किया है उसके बाद उसका plant code किया है यह सारे उसका देखिए आपको skin page पढ़के आप देख सकते हैं कि entry date किया है कब किस time इंटी हुआ तो यह सारे detail हो गया अब यह तो आप इस तरह से देख लिए कि हमारा सबस्क्राइब uh तो इसको ascending या descending order में इसको फिर set कर लेते हैं तो देखिए हम ascending order में इसको करते हैं अब यह देखिए सबसे पहला हमारा जो है सबसे पहले आपको यह चीज समझना है कि प्लस में रहेगा और का मैनस में रहेगा आपका पर्चेजिंग प्लस में और सेल मैनस में रहेगा concept आपका यह रखना है फिर जाके आपको जो है देखिए फिर जब यह दो पीस थे दो पीस इनका सेल हो गया फिर इन्हों ने जो है फिर जो है स्टॉक में मंगवाया 20 पीस फिर जाके जो है सो यह फिर देखिए 1-1 quantity करके सेल होते गया सेल होते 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 फिर जाके इन्हों कोने मंगाया फोटी क्वेंटिटी इसी तरह से यहां पर आप देखेंगे तो सारे जो है माटेरियल कितना इन हुआ और कितना सेल हुआ तो यह सारे डेट यहां पर टोटल डिटेल यहां पर एविलेबल है तो सब्सक्राइब हमने माटेरियल डिस्प्ले का काम कर लिया अब इसी माटेरियल को अगर यहां पर मौन लीजिए मैंने एक क्वेंटिटी डाला है अगर हमें एक बार में अगर मौन लोग दोजार चार अजार लाइन आइटम लेगा तो वहां पर आपको एक एक देखना दिकत होता है तो हमें डॉनलोड करना है और उसको या प्रिंट करन है यह दो ऑप्टन बजता है जिससे हाट कोपी में आपको आ जाएगा प्रिंट करने पर और शॉप कोपी में डॉनलोड कर लेंगे एक्सल फॉर्मेट में तो उसके लिए डिस्पले करने के बाद हमें अगर इसको प्रिंट करना है तो आपको क्या करना है प्रिंट पर क्ल प्रिंट कर दिया आपको प्रिंट हो जाएगा तो मैं सिंपल इसी तरब से करना है तो नेक्स हमारा जो है हम इसको डाउंलोड कैसे कर好了 करने के लिए हम एक्सपोर्ट में जाएंगा इस पीड शीट में जाएंगे फिर इसको जो है यहां पर continue करेंगे या इंटर करेंगे दोनों सेम काम करते हैं desktop पर हम इसको save कर लेते हैं यह एलोग फिर एलोग करेंगे अब आपका Excel फॉर्मेट में जैसे आप Excel में काम करते हैं उस तरह से सारे इसमें आप जो भी add plus minus sub कर सकते हैं अब यहां पर वही चीज हमने Excel में download कर लिया तो हमने तीनों काम कर लिया सबसे पहले material को display करना सीख लिया फिर उसको print करना सीख लिया और फिर उसको download कर लिये Excel फॉर्मेट में तो यह तो हमने एक material का दिखाया अब इसमें हमें ऐसा भी हो सकता है एक बार में 150-200 material code भी होगा उसमें आपको कुछी नहीं करना है simple चाहां पर click करना है multiple selection पर इसको क्लिक करने के बार जो मुझली यह material कोड है वह material कोड आप यहां पर क्यवल पेस्ट करते जाहिए वह material वह भी साथ में आपको एक ही साथ में लिस्ट पर फिर continue कर जितना material है copy करके और यहां आपको यहां पर copy कर दिए वह अब यहां पर फिर execute कर दिए तो वह एक material है यह जितने भी material है वह सारे आपको यहां पर display कर देगा तो अब इस तरह से हम एक से अधिक item का भी हम इसमें चेंज कर रहे हैं आप यहां पर देख लिए आपको डिस्पले करके देखते जाए अगर आपको देखना है यह fabric softner है और यह protective cover है क्योंकि हमने तीन material ही यूज किया है तो इस तरह से आप बह हम करता है कर सकते हैं तो यह तो हमारा number of material code के लिए होगा है कि एक time में हम एक से आधि material का stock का detail हम display download और print तिनों कर सकते हैं है अगर वान लिजे मेरे को customer का देखना है कि हमने एक customer को कितना यह sale किया है तो सबसे पहले हमने material code डालना है फिर plant code डालना है और जो vendor या customer इसका भी आप देखना चाहरा है वो vendor customer code या vendor code डाल दिए अब इस customer को हमने कितना sale किया है वही data केवल दिखाएगा नोंकि यह stock का पूरा in-ort को पूरा data देखाएगा कितना purchase हुआ और कितना sale हुआ तो हम केवल को कितना किया है और दिखाएगा फिर execute करेंगे अब यहां पे देखिए यहां पे आपको केवल जो है इस कस्टमर को जितना सेल हुए है वही आपको यहां पे देखिए यह कस्टमर का नाम आ गया तो यह केवल इसी कस्टमर का डाटा आपको दिखाएगा तो इस तरह से आप जो है एक कस्टमर वाइज या वेंडर वाइज भी आप स्टॉक देख सकते हैं अनित्था आपको जो है तो टोटल कितना हुआ है एक प्लांट के अंदर में ओ सारे देख सकते हैं या आपको यह है कि हमें जो है इस माटेरियल कोड का आज कंपनी का अंदर में पचीज पचास सव प्लांट है को तो आप सब का एक ही सार क्या करना है आपको नई डाल के सिरा इस पर किलिक कर देना है तो आप ये भी आप निपनी आपको हो सकता है कि आप डाल के красивे धिकीज ।-वी आप इस तरह से डाल के display करना सिखाया फिर उसको paint करना सिखाया और फिर Excel में उसको convert करके आपको Excel format में download करना सिखाया अब यह होता है कि अब हमें यह है कि material code MB52 या MMBE और MB51 में सब में क्या सब तो material code ही display का काम करता है तो फिर दिकत के मैंने दोनों difference किया है तो difference simple यह है कि जब आप MB52 यूज करते हैं तो वहां पर आपको current stock status बद दिखाता है और और इस MB50 volume में जो है तो आपको complete कितना आपने in किया है purchase किया है कितना आपने quantity किस किस तरह से sale किया है quantity wise किस किस date में कितने किस invoice इस नमर रहे हैं वो सारे data complete stock detail MB51 में दिखाता है और इसलिए के लोग 51 में यूज करते हैं detail के लिए अगर current के वाल stock stock देखना है तो MB52 यूज कर सकते हैं या आप MMBE यूज कर सकते हैं तो आज का वीडियो अब हम यहीं पर खतम करते हैं फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में थैंक्यू कर दो